हेलो फ्रेंड्स बनाना मैं आप सभी का फिर से एक ने वीडियो में बहुत-बहुत स्वागा थे तो फ्रेंड्स यार आज किस वीडियो में हम लोग बनाने वाले यह सिंपल सा गैस टोर जोगी भाई बनने के बाद काफी ज्यादा सैटिसफेक्शन देता है काफी ज्यादा फ्रेंड्स इस वीडियो को सुदू से लेकर एंड तक जोड़ देखते रहाना काफी इजी है बनाना आपको वीडियो में आगे पता लगी जाएगा तो चलिए इंट्रो पर आते हैं तो फ्रेंड्स यार ये गैस टॉर्च को बनाना इतना सिंपल और इतना असान है कि आप लोग देखने के बाद बूलीगा कि विश्वास नहीं होता है तो यहां पर सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने ग्लास का बॉटल ले लिया है बहुत लिए ग्लास का बॉटल क्यों तो भा लिए लिए इसके ढ़कन के कैप के बीच में मुझे चेज करना तो मैं ये भाई कैची से हो जाय रहा है तो मैं कैची से चेज कर दे रहा हूं अच्छी तरीके से यहां पर फ्रेंड्स मैंने बहुत पहले एक आईवी सेट करदा था तो यहां पर उतना लंबा ताम जाम को जोना लेके छोटा सा पाइप लूँगा उसके एक एंड पर मैं नीडर्स को इस प्रकार से लगा दूँगा और एयर डाइट की मदद इससे अच्छी तरी किसे जोड़ दूगा तक यह एयर टाइट भी हो जाए दूसरा मैं सबसे जरूरी जीज है वह है फ्रेंट्स वी ट्र मैं एक छेद कर दिया और वहां से इस पाइप को मैंने पास कर दिया और होट ग्लू गंसा इसे अच्छी तरीके से पीछे के साइड मैं सील कर दूँगा और ऊपर के साइड में एयर लाइट लगा दूगा अब फ्रेंट्स यहां पर मैं नॉर्मल वाटर ले रहा हूं आप है आपके असानी से फरेंट जेन्राल फ्रेंट्स पर मिल जाएगा रेंट्स उसको यह साफ कर देता है यह आसानी से शुब्ले मिलेगा मैं पहले गया तो बोल नए पुर्ण तो वह मैंने उन से बोला कि मुझे जलूरी है ला कि कैसे भी दिजिए तो उन लोग ने यह प्र चुहा या मुशक महराज ने क्या यहां पर हाल कर दिया है साइट से काट दिया है तो खैर उससे उतना फरक नहीं पड़ता है हमें यहां पर कुछ कुछ इस प्रकार से यहां पर मैं फटा फट से दो चमच यह ड्रेन को यूज कर रहा हूं और अल्मुनियम फट को भी कुछ पीस को मैं फटा फट से इसके इंदर डाल दे रहा हूं अब देखे फ्रेंट्स होता क्या है इसे मैंने फ्लाइंग बैलून भी बनाया था और आपने वीडियो नहीं देखा तो यह वीडियो के बाद जाके देख लेना वह वीडियो में काफी मज़ा आया है तो यहां पर मैं अल्मुनियम फट को इसके इंदर डाल के टेप की मद सीदेखा कि कहीं सब्सक्राइब करने का जुड़ती नहीं फटर रहा था क्रीवन फ्रेंट्स यहां पर 15 सेकेंड भी नहीं और आप देख सकते प्रिट कितना हाई फ्लेम इसका और अभी तो कुछ भी नहीं फ्रेंट्स आगे देखो जितना ज्यादा फ्लेम होगा यानि उ से खूब देर अंदर पैक करके रखा जाए अंदर जितना ज्यादा प्रेसर क्रियेट होगा और जैसे यहां पर यह कंट्रोलर से आप हलका सभी से लूज करिएगा तो काफी ज्यादा फ्रेंट्स के साथ यह आपका टॉर्च मतलब फ्लेम निकलेगा अब देख सकते फ्रे इड्रोजन गैस जल रहे है न भाई इसको बुझाने का से एक तरीक है कंट्रोलर को एकदम नीचे कर दो लो कर दो पैक हो जाएगा और वापस ओन कर दो यह ओन हो जाएगा इससे काफी ज्यादा फ्रेंट्स हाई प्रेसर का फ्लेम क्रियाट होता है जितना ज्यादा प्रे